हेलो एवरीवन, सो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है bone death, new post covid complication. तो आज हम इस वीडियो में इसके देखेंगे सिम्टम, कॉजेज, ट्रीटमेंट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले ये टॉपिक न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि अभी रिसेंटली एम्स ने आईसीएमआर को एक लेटर दी है जिसमें उन्होंने बोला है कि वो ऑल ओवर इंडिया एक सर्वे करना चाहते हैं जिसमें वो Avascular necrosis के केसेस को स्टडी करना चाहते हैं जो कि सभी आ रहे हैं कोविड के बाद। ठीक है, ये देखिए, the health woes of patient infected with Covid second wave still continues as many are being diagnosed with the long post covid complication of avascular necrosis और bone death, also refer to as bone death. ठीक है, तो उन्होंने बोला कि वो एक स्टडी करना चाहते हैं इसकी, तो उन्होंने आईसीएमआर को एक लेटर दी है कि उन्हें इस चीज़ की स्टडी करने दी जाए। सो, सबसे पहले what is AVN, ठीक है, Avascular necrosis या फिर bone death ही होता क्या है। कोविड से पहले जो AVN के केसेस आते थे वो ज़्यादातर किस में आते थे, जो कि लोग स्मोकिंग करते हैं, अल्कोहलिज्म और या फिर जो स्टीरॉयड ज़्यादा यूज़ करते हैं उनमें AVN के केसेस देखे जाते थे। AVN का एक और नाम भी है जिसको कि हम बोलते हैं ऑस्टियोनेक्रोसिस। ठीक है, ऑस्टियोनेक्रोसिस भी इसको बोला जाता है। अब इसके तीन नाम हो गए, Avascular necrosis, ऑस्टियोनेक्रोसिस या फिर bone death. ठीक है, इसमें क्या होता है कि ज़्यादातर कहाँ पेन होती है हमारे पास, हिप्स में ज़्यादा पेन होती है। ठीक है, तो इसमें एक्चुअली होता क्या है कि ब्लड सप्लाई बोन की रिस्ट्रिक्ट हो जाती है, जिसकी वजह से जो हमारी बोन है उसके पास ब्लड नहीं पहुंच पाता और फिर बोन, बोन क्या होती है, कमज़ोर होने लग जाती है। ये हमारी जो बोन है इसमें अगर ब्लड सप्लाई रुक जाएगी तो फिर बोन क्या होगा, कमज़ोर होने जाएगी। ठीक है, resulting in the loss of its density, उसकी डेंसिटी पतली हो जाएगी बोन, और वेट बेयरिंग कैपेसिटी जब कमज़ोर हो जाएगी तो उसकी वेट बेयरिंग कैपेसिटी भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक है, तो जिसकी वजह से क्या होगा, बोन धीरे धीरे टूटने लग जाएगी इनटू स्मॉल पीसेस की। जैसे ये है बोन हमारी, ठीक है, तो वो इस जैसे ये वाले पॉइंट्स हो गए, इस पॉइंट से इस पॉइंट से, तो यहाँ से क्या होगा, वो स्मॉल पीसेस में ब्रेक होने लग जाएगी, जिसकी वजह से पेशेंट को अनबियरेबल पेन होगा एंड लॉस इन मोबिलिटी, उसकी वो चल फिर नहीं पाएगा। Hips are more prone, hips ज़्यादा प्रोन है, वैसे ये किसी भी जॉइंट में हो सकती है लेकिन हिप्स क्या है, ज़्यादा प्रोन है इसके। तो अब कोविड के साथ इसको कैसे जोड़ा जा रहा है, तो हमने पीछे देखा कि इसका एक रीज़न क्या है, स्टीरॉयड यूज़, है ना, तो हमने पीछे ये चीज़ देखी। तो अब कोविड के साथ इसको कैसे जोड़ रहे हैं, डॉक्टर कह रहे हैं कि जो सेकंड वेव आई थी हमारे पास कोविड की, उसमें क्या हुआ था कि वो इतनी सीवियर थी कि लोगों को निमोनिया तक हो रहा था। ठीक है, तो निमोनिया से मतलब लड़ने के लिए लोगों ने क्या किया, स्टीरॉयड का यूज़ किया, एक्सेसिव यूज़ ऑफ स्टीरॉयड किया, during the Covid treatment, ठीक है, जिसकी वजह से अब उनको AVN हो गया है, ठीक है। या तो एक ये एक रीज़न तो ये है, ठीक है, या फिर दूसरा रीज़न क्या है कि inherent ability of COVID nineteen to cause blood clot, कि कोविड में ही जो कोरोना वायरस है उसमें ही एबिलिटी है ब्लड क्लॉट को क्रिएट करने की। अब ये चीज़ क्यों बोली जा रही है, क्योंकि हम जब ब्लड सप्लाई कम हो जाती है, अब हमारे पास कोविड में क्या देखा गया है कि या तो इंसान को स्ट्रोक आ जाता था या हार्ट अटैक आ रहा है, ठीक है, ये केसेस बढ़ रहे हैं। तो अब अगर जब ब्लड सप्लाई रुक कम हो रही है, अगर तो वो हार्ट में कम हो रही है तो उससे क्या होगा, हार्ट अटैक आएगा। अगर वो ब्रेन में कम हो रही है तो उससे क्या होगा, स्ट्रोक। और अगर वो बोन्स में कम हो रही है तो उससे क्या होगा, AVN, ठीक है, कि बोन सॉफ्ट हो जाएगी और अल्टीमेटली कोलैप्स कर जाएंगी बोन्स, ठीक है। और ये कहाँ पे भी हो सकता है, shoulder, knee, hands and foot, कहीं भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादा प्रोन क्या है, हिप्स आर मोर प्रोन, ठीक है। तो अब इसमें सिम्टम्स क्या है हमारे पास, Avascular necrosis के सिम्टम्स क्या है हमारे पास, कि पेन इतनी ज़्यादा होगी कि मूवमेंट रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी, movement get restricted, develop pain, ठीक है, बहुत ज़्यादा पेन होगी कहाँ पे, हिप्स में, जॉइंट में, कहीं पे भी, तो मूवमेंट रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी, ठीक है। Difficult to walk and may even limping, start limping, limping करना शुरू कर देगा, कि लंगड़ाना शुरू कर देगा जैसे, ठीक है। Also they will exhibit pain around knees and other. तो हमने ये देखा बेसिकली कहीं भी जहाँ पे जॉइंट्स हैं हमारे, तो जॉइंट्स में पेन कहीं भी हो सकती है, लेकिन हमारे पास सबसे ज़्यादा प्रॉन क्या है, जो हमारे हिप्स हैं वो सबसे ज़्यादा प्रॉन है, ठीक है, इसके। तो अब इस चीज़ की डायग्नोसिस कैसे होगी, तो डायग्नोसिस इसकी होगी एम आर आई सी से, M R I, M R I से इसकी होगी डायग्नोसिस। तो क्योंकि सबसे ज़्यादा पेन होगा तो इंसान जाएगा डॉक्टर के पास, तो पहले एक्सरे वगैरह होगा, तो उसके बाद जो अल्टीमेट इसको बताया जाएगा वो बताया जाएगा कि फाइनल कि ये AVN है, तो वो बताया जाएगा एम आर आई से। तो अब इसका इलाज क्या है, तो अगर तो AVN जो Avascular necrosis है हमारी फर्स्ट स्टेज या फिर सेकंड स्टेज, ये आप देख रहे हैं फर्स्ट स्टेज में अभी यहाँ पे बोन टूटनी स्टार्ट नहीं हुई है, यहाँ पे भी अभी हल्की हल्की थोड़ी ऐसे हुई है लेकिन बोन टूटी नहीं है यहाँ पे। तो अगर तो ये फर्स्ट या सेकंड स्टेज में ही पता चल जाता है तो कोर डिकम्प्रेशन सर्जरी करके इसका ट्रीटमेंट किया जा सकता है। लेकिन अगर हम थर्ड स्टेज या फिर फोर्थ स्टेज में पहुँच गए, थर्ड स्टेज में आप देखिए इस पोर्शन को, यहाँ पे बोन टूटनी स्टार्ट हो गई है, यहाँ पे और ज़्यादा टूट गई है और ऊपर वाली बोन भी इफेक्ट होने लग गई है इससे। और अगर हम थर्ड या फोर्थ स्टेज में पहुँच गए हैं तो हमारे पास जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जरी ही करनी पड़ेगी हमें। तो ये इस सब का इलाज है। तो ये था हमारा आज का कंप्लीट टॉपिक। इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए चैनल को, और इस वीडियो को आगे शेयर ज़रूर करें ताकि सब तक ये नॉलेज पहुंच पाए। Thank you.